Jio payments bank zero balance saving account. दोस्तों, अगर आप एक ऐसा बैंक अकाउंट ढूंढ रहे हैं जिसमें आपको जीरो बैलेंस अकाउंट की फैसिलिटी मिले और उस अकाउंट में कोई भी चार्जेस न लगे, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा बेस्ट सेविंग अकाउंट बता रहा हूं जिसमें आप घर बैठे सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अपना एक जीरो बैलेंस के साथ सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। अगर आपके पास पहले से कोई प्राइमरी अकाउंट है और यहाँ पे अगर आप पर्सनल एक्सपेंस के लिए कोई सेकेंडरी अकाउंट ढूंढ रहे हैं तो आप Jio Payments Bank के साथ जा सकते हैं। Jio Payment Bank एक वर्चुअल अकाउंट है जहां पे आपको वो तमाम सुविधाएं मिल जाती है जो आपको एक नॉर्मल सेविंग अकाउंट के अंदर दोस्तों देखने को मिलती है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Jio Payments Bank में कैसे अपना अकाउंट सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर खोल सकते हैं। इस वीडियो में हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया है। तो अकाउंट ओपनिंग की जर्नी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप Jio Payments Bank में अकाउंट खोलते हैं तो यहाँ पे आपको फैसिलिटी क्या-क्या मिल जाती है। Jio Payments Bank आपको वीडियो केवाईसी की फैसिलिटी देती है, तो यहाँ पे इंस्टेंट ही आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं। अकाउंट खोलने के तुरंत बाद आपको आपका वर्चुअल एटीएम कार्ड मिल जाता है, आपका account number, IFSC code, customer ID, यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाता है। Jio Payments Bank की ट्रांजैक्शंस की बात करें तो आप जियो ऐप से भी यहाँ पे ट्रांजैक्शंस मैनेज कर सकते हैं और जो भी थर्ड पार्टी ऐप जैसे कि PhonePe, Google Pay, Paytm, Amazon Pay जैसे ऐप्स आप अकाउंट खोलने के तुरंत बाद ही बना सकते हैं। इस अकाउंट को खोलने के लिए कोई भी पैसे आपको नहीं देने हैं, बिल्कुल फ्री में आपका ये अकाउंट खुलेगा। यहाँ पे जो वर्चुअल कार्ड होगा उसके लिए भी आपको कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। तो अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आपको इस अकाउंट को कैसे खोलना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम सीख लेते हैं कि आप Jio Payments Bank में किस प्रकार से घर बैठे अपना एक सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
Jio Payments Bank में एक जीरो बैलेंस के साथ सेविंग अकाउंट खोलने के लिए दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको माई जियो ऐप का एक लिंक दिया है। आपको अपने माई जियो ऐप को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे हम माई जियो ऐप को यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉल करके रख चुके हैं। जस्ट आप इसे यहाँ से ऐप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहले यहाँ पे आप जिस भी मोबाइल नंबर से अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको इंटर करना है और इसे यहाँ से आप लॉगिन कर लेंगे। तो माई जियो में लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अगर आप जियो के नंबर से लॉगिन होंगे तो यहाँ पे आपके प्लान्स वगैरह के बारे में बताया जाएगा और अगर आप किसी दूसरे ऑपरेटर के नंबर से लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं आएगा, लेकिन इंटरफेस बिल्कुल सेम रहेगा। आप इस यहाँ पे आपको देख सकते हैं ऊपर में आपको होम, मोबाइल, फाइबर, म्यूजिक बहुत सारे ऑप्शंस दोस्तों दिखाई दे रहे हैं। आप इसको एक बार इसे स्लाइड करेंगे तो लास्ट में आपको एक ऑप्शंस मिलेगा बैंक का। आप एक बार दोस्तों बैंक पे क्लिक करेंगे, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे आपसे अलाउ करने के लिए बताया जाएगा, तो आप इसे जो भी आपसे परमिशंस लिया जा रहा है आप अलाउ करेंगे। यहाँ पे आपको welcome to Jio payments bank का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे अकाउंट्स के बारे में बताया गया है कि आप अपना सेविंग बैंक अकाउंट सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर यहाँ पे खोल सकते हैं, जिसमें आपका कोई भी मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट नहीं होगा, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, फ्री आपको वर्चुअल कार्ड मिलेगा और बहुत ही ईजिली आप अपने इस अकाउंट से पेमेंट कर पाएंगे। तो आपको नीचे एक लेट्स गेट स्टार्टेड का एक आइकन मिलेगा, अब यहाँ पे आपके फ़ोन में जो भी सिम कार्ड यहाँ पे लगा हुआ है, आप उस सिम कार्ड के साथ एक बार दोस्तों यहाँ से लॉगिन करेंगे तो आपके फ़ोन में जो भी सिम कार्ड है दोस्तों यहाँ पे आप उसे सेलेक्ट करेंगे और जस्ट आप नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक कर देंगे।
तो
अपनी पासवर्ड सेट करने के बाद दोबारा से फिर आप माई जियो ऐप के होम पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही अपना आप पासवर्ड सेट करते हैं दोबारा से होम पेज पे आ जाएंगे। जैसे ही आपका पासवर्ड सेट होता है फिर से आपको बैंक वाले ऑप्शंस पे जाना है और यहाँ से आप इसे ओपन करेंगे। अब देखिए जैसे ही आप इसे ओपन कर देते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। ऊपर आप देखते हैं तो जियो मनी वॉलेट का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको जियो मनी वॉलेट क्रिएट नहीं करना है, आपको डायरेक्टली यहाँ पे jio payments bank account open करना है। तो Jio Payments Bank का ऑप्शंस आपको कहाँ पे मिलेगा दोस्तों वो मैं आपको बता देता हूँ। नीचे एक ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, welcome to Jio payments bank India का नया बैंक, और यहीं पे आपको एक ज्वाइन नाउ का बटन दिया गया होगा। आप एक बार ज्वाइन नाउ पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही ज्वाइन नाउ पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शंस आता है जहां पे आपको लिखा होता है welcome to Jio payments bank, और इसमें आपसे बताया जाता है कि क्या-क्या आपके पास डॉक्यूमेंटेशन होने चाहिए। तो आपके पास आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए, आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है, ओटीपी के साथ वेरीफाई करना है और उसके बाद यहाँ पे आप अपना अकाउंट क्रिएट बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। ज़्यादा जानना है तो आप इस पेज को यहाँ से स्क्रॉल भी कर सकते हैं। बेसिकली अकाउंट ओपन करने के लिए नीचे आपको एक नेक्स्ट का आइकन मिलेगा, आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको बताया जाएगा कैसे क्या करना है, तो आप जस्ट इसे यहाँ से नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पे आप नीचे लेट्स स्टार्ट पे एक बार क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लेट्स स्टार्ट पे क्लिक करते हैं आपके नंबर पे दोबारा से एक ओटीपी भेजा जाएगा। आप अपने ओटीपी को यहाँ पे वेरीफाई करेंगे और जस्ट इसे दोस्तों सबमिट कर लेंगे। अब यहाँ पे Jio Payments Bank के कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आपको दोस्तों दिखाए जाएंगे। जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होगा दोस्तों सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को आपको एक्सेप्ट करने होंगे। नीचे आप इस पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे आपको एक I accept का बटन दोस्तों देखने को मिलेगा। आप I accept वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एक एक स्टेप मैं आपको लाइव बता रहा हूँ, तो एक एक स्टेप आपको फॉलो करना है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो अब आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आ रहा है जहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है get my document from DigiLocker. तो यहाँ पे दोस्तों बेसिकली आपको get my document from DigiLocker पे एक बार क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पे एक बार क्लिक करते हैं अब यहाँ से आपको सबसे पहले तीन ऑप्शंस आपसे मांगे जा रहे हैं, आपका मोबाइल, आधार और यूजर नेम। अगर आपने डिजी लॉकर पे अभी तक अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो फिर भी कोई भी टेंशन नहीं है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको अपना आधार नंबर फिल करना है। जस्ट यहाँ पे आप अपना आधार नंबर फिल करेंगे और साइन इन विथ ओटीपी वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही यहाँ पे साइन इन विथ ओटीपी पे क्लिक करते हैं आपके आधार कार्ड से जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होता है उस पे आपको दोस्तों आधार कार्ड की तरफ से एक सिक्स डिजिट की ओटीपी सेंड की जाती है। ऊपर आप देख सकते हैं ओटीपी हमें दोस्तों रिसीव हो चुका है। ओटीपी जो भी आपको यहाँ पे आता है आप इस इंटर ओटीपी वाले ऑप्शंस में लिखेंगे और नीचे आप कंटिन्यू करके अपने आधार कार्ड को ओटीपी के साथ दोस्तों वेरीफाई कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि आधार कार्ड के साथ हमने अपना ओटीपी वेरीफाई कर लिया। अगर आपका डिजी लॉकर पे पहले से अकाउंट होगा तो ये सेट सिक्योरिटी पिन वाला ऑप्शन नहीं आएगा।
अगर आपका पहले से अकाउंट नहीं होता है तो आपको एक छः डिजिट का पिन सेट करना है। आप इस पिन के माध्यम से भविष्य में कभी भी डिजी लॉकर अकाउंट पे लॉगिन होंगे तो आप इसी पिन का यूज करेंगे। तो फटाफट से आप अपना एक सिक्स डिजिट का यहाँ पे पिन सेट करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शंस पे आप पिन सेट करके क्लिक कर देंगे। तो अपनी डिजी लॉकर की पिन सेट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना issue document Jio payments bank के साथ शेयर करने होंगे। तो आपको करना कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है। नीचे आपको एक दो ऑप्शंस मिलते हैं, अलाउ के और डेनी का। तो यहाँ पे आपको डिनाई नहीं करना है, आपको अलाउ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अलाउ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे, आपकी जो भी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे Jio Payments Bank उसे कलेक्ट कर लेगी। जैसे कि यहाँ पे आपका नाम आ चुका है, आपका मिडिल नेम, आपका लास्ट नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका यहाँ पे जेंडर, कंट्री ऑफ बर्थ, सब कुछ दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिजी लॉकर से इसने फैच कर लिया है। बस आपको नीचे एक ऑप्शन आपसे पूछा जा रहा है, आपका ईमेल आईडी। तो आप अपने Jio Payments Bank के साथ जो भी ईमेल आईडी अपना लिंक करवाना चाहते हैं वो ईमेल आईडी यहाँ पे आप नीचे फिल करेंगे और ईमेल आईडी फिल करने के बाद जस्ट आप इसे नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक कर देंगे। पहली स्टेप कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आप दूसरे स्टेप्स में आ जाते हैं, जहाँ पे अपने फाइनेंशियल डिटेल्स आपको फिल करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपसे आपका टाइटल पूछा जाता है कि आप कौन सा टाइटल यूज करते हैं। तो यहाँ पे आपका जो भी टाइटल होगा आप उसे सेलेक्ट करेंगे। सेकंड वाले में यहाँ पे आपको पैन कार्ड का ऑप्शन है दोस्तों, तो यहाँ पे आप अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर फिल करेंगे। नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको अपनी मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करनी है। अगर आप सिंगल हैं तो सिंगल सेलेक्ट करेंगे और अगर आप शादीशुदा हैं तो यहाँ पे आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे। नीचे आएंगे तो फादर्स नेम पूछा जा रहा है, तो आपके पैन कार्ड पे जो आपके पिताजी का नेम लिखा हुआ है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। नीचे में आपको अपनी मदर्स नेम फिल करना है। ऑक्यूपेशंस में आपको बताना है कि आप क्या काम करते हैं, रिटायर्ड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, होम मेकर है, फार्मर, बहुत सारे जो भी आपका ऑक्यूपेशंस है यहाँ पे आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सोर्स ऑफ इनकम में आपको बताना है कि आपका जो पैसा है वो कहाँ से आता है, आप सैलरी से कमाते हैं, बिजनेस से कमाते हैं, या आप एग्रीकल्चर है, या आपका सेविंग है, जो भी है दोस्तों यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका जहाँ से पैसा आता है यहाँ पे कैटेगरीज नहीं डिफाइन किया गया है तो नीचे आपको एक अदर्स का भी ऑप्शन है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे नीचे आएंगे तो एनुअल इनकम पूछा जा रहा है, आपका सालाना आय कितना है, जो भी यहाँ पे आपका एनुअल इनकम है आप उसे एक बार सेलेक्ट करेंगे। नीचे एक टर्म्स एंड कंडीशन आपको दिखाई देगा, आप टर्म्स एंड कंडीशन पे टिक करेंगे और जस्ट आप इसे यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। तो फाइनेंशियल डिटेल्स इंटर करने के बाद आप तीसरे स्टेप में पहुंच जाते हैं, जहां पे आपको अपनी एड्रेस डिटेल्स फिल करने हैं। एड्रेस आपके आधार कार्ड से इसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है, जैसे कि आपका हाउस नंबर, आपका सिटी, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, सब कुछ यहाँ पे दोस्तों आ चुका है। एक एरिया में आपको अपना एरिया फिल कर देना है। और अगर दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है करंट एड्रेस का, तो अगर आपका ये एड्रेस आपका करंट एड्रेस है तो आप इस बॉक्स को टिक रखेंगे। और अगर आप किसी सेकेंडरी एड्रेस, लाइक अगर आप किसी दूसरे एड्रेस पे रहते हैं, उस एड्रेस को अपने बैंक अकाउंट से लिंक करना चाहते हैं तो आप इस बॉक्स को अनटिक करके एक नया एड्रेस फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा एड्रेस सेम है, यहाँ पे एज it is हम इसे ऐसे ही रहने देंगे और जस्ट हम नीचे नेक्स्ट वाले आइकन पे दोस्तों क्लिक कर देंगे। तो एड्रेस कंप्लीट फिल करने के बाद आपको अपने अकाउंट में नॉमिनी को डिक्लेयर करना है। अगर आप अपने अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप यस बटन सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करके आप नॉमिनी की डिटेल्स इंटर कर सकते हैं। अगर आप अपने अकाउंट में नॉमिनी डिक्लेयर नहीं करना चाहते हैं तो आप नो को टिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसे नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप नेक्स्ट करते हैं, यहाँ तक अभी तक आपने जो भी इंफॉर्मेशन jio Payments Bank में फिल किया है वो यहाँ पे आप एक बार उसे अच्छे से रिव्यू कर लेंगे। अगर कुछ भी बाय मिस्टेक होती है तो आपको सारे में एडिट का एक ऑप्शन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करें। इन्फॉर्मेशन आपने गलत फिल किया है उसे दोस्तों यहाँ से आप एक बार सही कर सकते हैं। तो आप इसे एक बार अच्छे से रिव्यू करेंगे और जस्ट आप नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शंस पे दोस्तों क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमने प्रोसीड वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर दिया है। अब आपको यहाँ पे आपकी अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस जो है कम्प्लीटली यहाँ पे हो चुकी है। बेसिकली अब आपको अपने इस अकाउंट की कंप्लीट केवाईसी करनी होगी। कंप्लीट केवाईसी के लिए भी Jio Payments Bank आपको वीडियो केवाईसी का ऑप्शंस दिया है, जहां पे आपको बिना कहीं जाए, बिना कोई पेपर वर्क के आप अपने इस अकाउंट की कंप्लीट केवाईसी कर सकते हैं। केवाईसी करने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपके पास होना क्या क्या चाहिए। तो आपके फ़ोन में एक अच्छा कैमरा होना चाहिए, एक स्टेबल इंटरनेट कनेक्टिविटी होना चाहिए, आपके पास आपका फिजिकल पैन कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे वीडियो केवाईसी का कुछ टाइमिंग है जिसके अंदर ही आप अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो Jio Payments Bank रोज यहाँ पे आपको साढ़े नौ से लेकर रात में साढ़े आठ के बीच में आपको वीडियो केवाईसी का ऑप्शन देता है। तो इसी टाइम आप अपना अकाउंट खोलिए और इसी टाइम के बीच आप अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करिए। तो वीडियो केवाईसी के लिए जस्ट आप प्रोसीड वाले बटन पे एक बार क्लिक करेंगे दोस्तों। यहाँ पे आप जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं, अब यहाँ पे आपको बताया गया है, कुछ आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है जिसे एक बार आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। वीडियो केवाईसी के टाइमिंग में आपको बेसिकली तीन से पाँच मिनट लगेगा और आपके पास एक वाइट पेपर और ब्लैक पेन आप रेडी रखिएगा ताकि आपका सिग्नेचर यहाँ पे Jio Payments Bank के एजेंट कैप्चर कर पाए। तो बेसिकली दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन आएगा स्टार्ट कॉल विथ एजेंट पे, आप एक बार दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपका जो भी कॉल होगा दोस्तों यहाँ पे वीडियो केवाईसी एजेंट के पास कनेक्ट हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे कंप्लीट जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको अपने अकाउंट की वीडियो केवाईसी कंप्लीट करनी है, जिसके लिए आप जैसे ही आपके कॉल पे एजेंट कनेक्ट होते हैं वो आपसे आपका एक सेल्फी कैप्चर करेंगे, आपसे कुछ बेसिक सवाल पूछेंगे जैसे आपका नाम, आपका एड्रेस, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका पैन कार्ड का फोटो लिया जाएगा, आपका आधार कार्ड का फोटो लिया जाएगा और यहाँ पे आपसे आपका सिग्नेचर का फोटो लिया जाएगा। जो भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमने आपको बताया है एजेंट कलेक्ट करेगा और उसके बाद आपका वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल हो जाएगा। वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल होने के 24 आवर्स के अंदर आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा।
जिसके लिए आपके मोबाइल और आपके ईमेल पे मैसेज आ जाता है। और अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद आप माई जियो ऐप में बैंक वाला सेक्शन में जाके और वहां पे आप अपने कंप्लीट अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। माई जियो ऐप में ही आपका वर्चुअल कार्ड मिलेगा और जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम किसी भी ऐप्स में जाके Jio Payment Bank सर्च करेंगे, उसे लिंक करेंगे और अपने वर्चुअल कार्ड के माध्यम से अकाउंट को ऐड करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप अपने अकाउंट को बहुत ही आसानी से यूज कर पाएंगे। हमें उम्मीद है दोस्तों यहाँ पे हमने आपको बता दिया है कि कैसे आप Jio Payment Bank में अपना खाता यहाँ पे खोल सकते हैं। इस वीडियो को दोस्तों हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। अगर आपको इस रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें बेझिझक comment कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.